सितंबर के अंत में प्रस्तावित संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए के उनासीवें सत्र में वार्षिक बहस में 28 सितंबर को पीएम नरेंद्र मोदी की जगह विदेश मंत्री जयशंकर वक्तव्य दे सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र से जारी वक्ताओं की संशोधित सूची से यह बात सामने आई है। मोदी सितंबर के अंत में न्यूयॉर्क की यात्रा करने वाले हैं। वह 22 को लॉन्ग आइलैंड में 16,000 सीट वाले नासाउ वेटरन्स मेमोरियल में संबोधन देंगे। वह 22 से 23 को यूएन के भविष्य का शिखर सम्मेलन बेहतर कल के लिए बहुपक्षीय समाधान को भी संबोधित करेंगे। इससे पहले जारी सूची में मोदी के 26 को वक्तव्य देने की उम्मीद जताई गई थी। दिल्ली में आने वाले कुछ दिनों में अगर बिना प्रदूषण नियंत्रण प्रमाण पत्र PUC के पेट्रोल पंप पर वाहन में पेट्रोल भराने पहुंचे तो तीन घंटे के भीतर दस हजार का चालान ऑनलाइन कटेगा। परिवहन विभाग की ओर से दिल्ली के 100 पेट्रोल पंपों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। सितंबर अंत से यह कैमरे काम करना शुरू कर देंगे। मौजूदा समय में बीते वर्ष लगाए गए 25 पेट्रोल पंप पर कैमरों से चालान किया जा रहा है। इससे अब तक छब्बीस हजार चार सौ उनसठ चालान किए गए हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई आधारित इन कैमरों को परिवहन विभाग ने एक एकीकृत एप्लीकेशन से जोड़ा है। पेट्रोल पंप पर पहुंचते ही वाहन का नंबर प्लेट सीसीटीवी कैमरों के जरिए स्कैन होगा। चीन के हैनान प्रांत में शक्तिशाली चक्रवात यागी की चपेट में आने से तीन लोगों की मौत हो गई और कम से कम बानवे अन्य घायल हो गए। वहीं वियतनाम में इस चक्रवाती तूफान से चार लोगों की मौत हो गई और अठहत्तर अन्य घायल हो गए हैं। इन घायलों में से कई लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है, इसलिए मृतकों का आंकड़ा बढ़ सकता है। वियतनामी मौसम विज्ञानियों द्वारा यागी तूफान को पिछले दशक में इस क्षेत्र के सबसे शक्तिशाली तूफानों में से एक के रूप में वर्णित किया है। चीन में चक्रवात से भारी बारिश और हवाओं के कारण आठ लाख से अधिक घरों में बिजली आपूर्ति बाधित हो गई। ट्रांसपोर्टनगर में शनिवार शाम बारिश के दौरान शहीद पथ किनारे स्थित एक इमारत हरमिलाप टावर भरभराकर जमींदोज हो गया। हादसे में एक कारोबारी समेत आठ की मौत हो गई। मलबे में दबे बीस से अधिक लोगों को निकालकर अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। इनका इलाज जारी है। मलबे में अभी कई और लोगों के दबे होने की आशंका है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, दमकल और पुलिस की टीमें राहत बचाव कार्य में जुटी हैं। शनिवार दोपहर तकरीबन साढ़े तीन बजे तेज बारिश शुरू हुई। करीब आधे घंटे बाद अचानक पूरी बिल्डिंग ढह गई। आसपास भगदड़ मच गई। सबसे पहले पुलिस मौके पर पहुंची। भारत के पैरा भाला फेंक एथलीट नवदीप ने पुरुष भाला फेंक एफ इकतालीस स्पर्धा में निजी सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के साथ स्वर्ण पदक अपने नाम किया। नवदीप ने अपने तीसरे प्रयास में सैंतालीस दशमलव तीन दो मीटर का थ्रो किया, जो उनका सर्वश्रेष्ठ थ्रो रहा। हालांकि इससे पहले नवदीप को रजत पदक विजेता घोषित किया गया था। बाद में ईरानी एथलीट बेतसयाह सादेक को अयोग्य घोषित कर दिया गया। इस कारण नवदीप का रजत पदक स्वर्ण पदक के रूप में अपग्रेड कर दिया गया। इसी के साथ भारत अब तक इस पैरालंपिक में सात स्वर्ण, नौ रजत और तेरह कांस्य पदक समेत उनतीस पदक जीत चुका है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने 8 सितंबर को 14 राज्यों में येलो और तीन राज्यों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं आंध्र प्रदेश में बहुत भारी बारिश का अनुमान जताया है। यहां रेड अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश में आज भारी बारिश की संभावना है। राजस्थान में भी मौसम कुछ ऐसा ही रहेगा। मध्य महाराष्ट्र व दिल्ली में भी मूसलाधार बारिश की उम्मीद है। देश के कई राज्यों में बारिश का सिलसिला थम नहीं रहा है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में बाढ़ जैसे हालात हैं। गुजरात में भी बारिश से जनजीवन पर असर पड़ है। पहाड़ी राज्यों में भी बारिश का दौर जारी है। रांची मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को झारखंड कैबिनेट की बैठक हुई। झारखंड मंत्रालय प्रोजेक्ट भवन में आयोजित बैठक में तिरसठ प्रस्तावों पर मुहर लगी। कैबिनेट ने मुख्यमंत्री ट्रांसजेंडर पेंशन योजना समेत कई अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी है। हेमंत सोरेन कैबिनेट ने आज कई अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी है। झारखंड के रांची में 520 बेड के आदिवासी हॉस्टल बनाने की मंजूरी दी गई है। जेपीएससी द्वारा आयोजित परीक्षा के खर्च के लिए 29 करोड़ की स्वीकृति दी गई है। झारखंड कैबिनेट के निर्णय के अनुसार अब आय प्रमाण पत्र वित्तीय वर्ष के लिए जारी किया जाएगा। बोकारो के भंडारीडीह गोमो स्टेशन पथ के लिए इकहत्तर करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। असम में अब बिना एनआरसी के आधार कार्ड नहीं बनेगा। मुख्यमंत्री hemant biswa सरमा ने शनिवार को कहा कि असम में आधार कार्ड के लिए सभी नए आवेदकों को अपना एनआरसी आवेदन रसीद नंबर एआरएन जमा करना होगा। एक विस्तृत एसओपी तैयार की जाएगी और इसे एक अक्टूबर से लागू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी की आवेदन रसीद संख्या जमा करने से अवैध विदेशियों पर रोक लगेगी। मुख्यमंत्री ने कहा, आधार कार्ड के लिए आवेदन जनसंख्या से अधिक हैं। हमने फैसला किया है कि नए आवेदकों को अपना एनआरसी आवेदन रसीद नंबर जमा करना होगा। भारत और संयुक्त अरब अमीरात यूएई के रणनीतिक रिश्ते और अधिक मजबूत होने जा रहे हैं। abu dhabi के crown prince Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के निमंत्रण पर रविवार को भारत आ रहे हैं। सोमवार को शेख खालिद प्रधानमंत्री modi के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। इस यात्रा में उनके साथ यूएई के उच्चाधिकारियों और उद्यमियों का एक बड़ा प्रतिनिधिमंडल भी आएगा। यह मुलाकात दोनों देशों के बीच व्यापार, निवेश और ऊर्जा सहयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से की जा रही है। शेख खालिद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात करेंगे। यह यात्रा भारत और यूएई के बीच घनिष्ठ संबंधों को और अधिक प्रगाढ़ करेगी।
बहजोई के गांव श्योराजपुर की मड़ैया निवासी 60 वर्षीय महिला माया देवी को भेड़िए ने हमला कर घायल कर दिया। परिजन घायल महिला को उपचार के लिए बहजोई सीएचसी लेकर पहुंचे, जहां प्राथमिक उपचार के बाद महिला को अलीगढ़ के हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया है। घायल महिला के बेटे खूबाराम ने बताया कि उसकी मां शनिवार की शाम को घर से करीब 200 मीटर की दूरी पर खेत पर गई थी, तभी अचानक भेड़िए ने उसकी मां पर हमला कर घायल कर दिया। शोर सुनकर आसपास चारा काट रहे ग्रामीण व महिलाएं मौके पर पहुंचे तो भेड़िया खेतों की ओर भाग गया।